हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात करते हैं। एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये आर्टिकल है आपका, भारत द्वारा विदेश में जो निवेश के आयाम है उनके बारे में बात की जा रही है। यानी कि आपके यहाँ से जो कंपनियां हैं विदेश जाती हैं, वहाँ निवेश करती हैं, उसी के बारे में बात की जा रही है। तो देखेंगे अभी हाल में संदर्भ में किस कारण चर्चा में है। एक इसका सामान्य परिचय देख लेंगे। भारतीय कंपनियों द्वारा किए गए कुछ प्रमुख विदेशी निवेश कौन कौन से हैं उन्हें भी देखेंगे। विदेश में निवेश हेतु सरकारी पहल क्या है उस पर भी बात करेंगे। अवलोकन देख लेंगे इसका, ठीक है। यानी कि लगभग लगभग सभी पक्षों पर हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे। पिछले कुछ समय से भारतीय कंपनियों का विदेश में निवेश लगातार बढ़ रहा है। मार्च 2019 में भारतीय कंपनियों का विदेशी निवेश 18% वर्ष दर वर्ष से बढ़कर 2.69 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। यानी कि कह सकते हैं कि 2019 में भारतीय कंपनियों का विदेशी निवेश है वो 18% वर्ष दर वर्ष से बढ़कर 2.69 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। जनवरी 2020 में घरेलू कंपनियों ने अपने विदेशी विंग्स में 2.23 यानी कि 2.23 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किया। न केवल परिमाण के मामले में बल्कि भौगोलिक प्रसार और क्षेत्रीय संरचना के संदर्भ में भी भारतीयों द्वारा भारत के बाहर निवेश में वृद्धि हो रही है। पिछले एक दशक में प्रत्यक्ष निवेशी के रुझानों के विश्लेषण से निष्कर्षित हुआ है कि निवेश प्रवाह को इस दशक के उत्तरार्ध में से वृद्धि हुई है। पिछले दशक में विदेशी निवेश गंतव्य OID में एक अवधारणात्मक बदलाव हुआ। पिछली छमाही में विदेशी निवेश में ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त अरब अमीरात, सूडान जैसे संसाधन संपन्न देशों को निर्देशित किया गया था, लेकिन बाद में OID को मॉरिशस, सिंगापुर, ब्रिटिश द्वीप समूह और नीदरलैंड जैसे उच्च कर लाभ प्रदान करने वाले देशों में भी विस्तारित किया गया था। अगर भारतीय कंपनियों द्वारा किए गए कुछ विदेशी निवेशों की बात करें तो अगस्त 2019 में सन फार्मा ने चीन में 7 जेनेरिक उत्पादों के विकास और व्यवसायीकरण के लिए चाइना सिस्टम मेडिकल होल्डिंग्स के साथ लाइसेंस समझौता किया है। सितंबर 2019 में ओयो ने कोपेनहेगन आधारित डेटा विज्ञान फर्म डेनेमिका का अधिग्रहण किया। इसने यूरोप में अपने कारोबार का विस्तार करने के लिए तेजी से बढ़ते रहने वाले स्टार्टअप को चिन्हित भी किया है। सितंबर 2019 में रिलायंस पावर ने संयुक्त रूप से बांग्लादेश में मेघनाघाट में 750 मेगावाट गैस आधारित संयुक्त चक्कर बिजली परियोजना चरण 1 स्थापित करने के लिए जापानी ऊर्जा प्रमुख जेरा यानी कि GERA के साथ संयुक्त उद्यम की घोषणा की है। दिसंबर 2019 में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की इंडमैक्स रिफाइनरी तकनीक को उच्च मूल्य के उत्पादों के उत्पादन के लिए सर्बिया के नेप्तना इंदस्त्रिजा श्री NIS को लाइसेंस दिया गया था। दिसंबर 2019 में तेल और गैस क्षेत्र में भारत में MSME पारिस्थितिकी तंत्र के विकास के लिए राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम और आरामको एशिया के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए। जनवरी 2020 में कैलिस इंफ्रास्ट्रक्चर ने यूके में अपनी पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी में 81.12 मिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किया है। फरवरी 2020 में भारतीय एयरटेल ने मॉरिशस में अपनी पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी में 978.92 मिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश किया है। ये आपके कुछ निवेश थे बाहरी देशों में। विदेश में निवेश हेतु सरकार की तरफ से अगर पहल की बात करें हम लोग, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ONGC विदेश को रॉस नेफ्ट ऑयल कंपनी से 930 मिलियन अमेरिकी डॉलर में रूसी तेल कंपनी JSC बैंकोनफेट में 11% हिस्सेदारी हासिल करने की अनुमति दी है। भारत सरकार के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों PSU ने रूस की तेल और गैस परियोजनाओं में 15 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक का निवेश किया है और देश के तेल और गैस क्षेत्रों में अधिक निवेश करने की योजना बना रहे हैं। भारतीय कंपनियों द्वारा विदेश में निवेश के लिए RBI ने उदारीकृत और युक्ति संगत दिशा निर्देश भी दिए हैं। जेबी और पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनियों की स्थापना के लिए इसमें आपके 75,000 अमेरिकी डॉलर से वार्षिक विदेशी निवेश सीमा बढ़ाकर 75,000 अमेरिकी डॉलर कर दी है। भारत सरकार की प्रायोगिक दृष्टिकोण से पूरक सरकार की सहायक नीति शासन भविष्य में OFDI के रूप में ऊपर की ओर बढ़ सकता है। पर्याप्त विदेशी मुद्रा भंडार द्वारा प्रोत्साहित RBI ने शेयरों और घरेलू और विदेशी परिसंपत्तियों की प्रतिज्ञा के माध्यम से धन जुटाने के लिए सीलिंग के साथ विदेश में निवेश करने वाली घरेलू कंपनियों के मापदंड में ढील भी दी है। अवलोकन की अगर बात करें तो अभी के समय में भारत एक निम्न मध्य आय वर्ग का देश है, जहां आज भी गरीबी, भुखमरी जैसी समस्याएं आपको देखने को मिलेंगी। ऐसी स्थिति में क्या भारतीय कंपनियों का निवेश करना कितना उचित है? यह तर्क उस स्थान पर असफल हो जाता है जब हम यह देखते हैं कि भारत अभी भी अपनी व्यापार संतुलन घाटे में है। ऐसी स्थिति में विदेशी मुद्रा अर्निंग हेतु यह कदम आवश्यक है। भारत में LPG सुधारों के बाद वैश्वीकरण के मानदंडों का पालन करने के दृष्टिकोण से यह कदम आवश्यक है। भारत के निजी क्षेत्र को व्यापार हेतु स्वतंत्र करना सही है। भारत की कंपनियों द्वारा विदेशी निवेश में वृद्धि और स्थिर बाजार की स्थितियों और स्थानीय अर्थव्यवस्था पर निवेश के काफी प्रभाव का समर्थन करने की उम्मीद है।
इस स्थिति में एक मजबूत भारतीय डायस्पोरा भारतीय स्थिति को और मजबूत बनाता है। सार्वजनिक क्षेत्र को अपने व्यापार की नीतियों को स्वयं बनाने चाहिए तथा लाभ प्राप्त करना उनका भी लक्ष्य होना चाहिए, क्योंकि उनके द्वारा दिए गए लाभांश ही देश की मूलभूत समस्याओं को कम करने में सहायक है। लास्ट में कह सकते हैं कि वैश्विक बाजार में प्रवेश करने के लिए विदेशी निवेश सबसे महत्वपूर्ण चरणों में से एक है और हाल के दिनों में भारत ने निवेशक वैश्विक क्षेत्र में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए आवश्यक कदम उठाए हैं। विदेशी बाजारों में निवेश भारत की सकारात्मकता का सूचक बन रहा है। तो ये कहानी है आपके जो भारत की कंपनियां हैं वो जो विदेशों में निवेश कर रही हैं उसी से संबंधित कुछ आपके महत्वपूर्ण आंकड़े थे, ठीक है।